नोकिया ने इस वर्स आयुज़ित हुए कंस्यूमर इलेक्ट्रानिक सोव में नोकिया जी फोर हंडरेड़ फाइब जी की घोशना की थी अब नोकिया अपने जी फोर हंडरेड फाइब जी को लाउंच करने की तैयारी में जूटी हुई है कुछ मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इस फोर्न की कुछ फीचर से लीख हुए है नोकिया जी फोर हंडरेड में कॉलकम का स्नैप ड्रैगन 480 प्रोसेसर लगा हो सकता है इस फोर्न में 6GB की रैम और 108GB की इंटरनल स्टोरेज दी जा सकती है इसके अलावा यह फोन ट्रिपर रियर कैमरा सिट अप को सपोर्ट करता है इसमें 48MP का प्रैम डी कैमरा, 2MP का अल्टर वाइड एंगल कैमरा और 2MP कैमरा दिया जा सकता है तो वहीं 8MP का फ्रैंट कैमरा भी हो सकता है तो वहीं डिस्प्ले की बात करें तो फोन में 6.5.1 इंच की स्क्रिन दी जा सकती है जिससे LCT डिस्प्ले मिल सकता है फोन में 5000 इमेज की बैटरी लेगी हो सकती है इसके अलावा फोन में फास्ट चार्जिंग का फीचर दिया जा सकता है इसके अलावा फोन के नाम से है इसपस्ट है कि फोन 5G नेटवर्क पर काम करेगा या फोन Android 12 OS के साथ लांच हो सकता है रिपोर्ट में यह भी संकेत दिया है कि नूकिया के इस मुबाइल को वैस्विक इस तरह पर नूकिया G40 या नूकिया G41 के रूप में लांच किया जा सकता है नूकिया इसकी कीमत लगभं 17,800 रुपे रख सकता है